पटेस्वर बाबा धाम का निर्चन किया गया है जो सिम्री बक्तियारपूर अन्वंदल में आता है इसमें सबी व्यस्था हैं विदी व्यस्था संबंदित हो बहले ही त्यारियों से संबंदित हो या हमारे सर्धालों की सुरचा से संबंदित हो इसको देखा गया आज और उसको संबंदित खबर सहरसा से है जहां बलवा बाजार स्थित चोटा डेवगर के नाम से प्रसित बाबा मतेश्वर धाम में सुरक्षा व्यवस्था एवं श्रावनी मेली की तयारी का जायजा लेने सहरसा जिलाधिकारी वैवब चौधरी मंदिर के प्रांगर में पहुँचे जिलाधिकारी सर्व प्रथम बाबा की शिवलिंग का दर्शन कर उनसे आश्रवाद लिया तत्पश्चात वहां होने वाले तयारियों का जायजा लिया जिलाधिकारी ने कहा कि आने वाली श्रावनी मेली में यहां सुरक्षव व्यवस्था पूर्ण रूपें श्रेडर होगी किसी भी तरह का कोई चूक ना हो इसके लिए हम निरिक्षिन के लिए आए थे साथी साथ स्थानिय पदधिकारी के साथ बैठक के रहेंगे और उन्हें सुरक्षव व्यवस्था तथा सहयोग के लिए निर्देश भी दिये जाएंगे वही मंदिर के प्रुजारी ने बताया कि यहां मंदिर अति प्राचीन है इस मंदिर का नाम मर्टेश्वर धाम है इनका शुद्ध नाम मर्टेश्वर नात महादेव है ये पूरे ब्रम्हांड के अंदर सिर्फ एक सिवलिंग है इनके चारों तरफ गंगा उपस्तित है जिसकी गहराई का आज तक पता नहीं चल सका है कई बार पूरा तत्व विव्याक वाले आए और जाच करके चले गए शिवलिंग पर होने वाले जलाबी शेक बेल पत्र सहीत अनिसामग्रिया उसे कुंड में चली जाती हैं उन्होंने बताया कि छर्रापटी मुंगेर घाट से लगभग 80 किलोमेटर की दूरी तैकर रेलवे ट्रैक एनच होते हुए डाक बम और कवर बम प्रतेक साल सावण में हजारों की तादाद में यहां लोग जला भी शेक करते हैं आईए आपको सुनाते हैं क्या कुछ कहा है जिलाधीकारी मंदिर की पुजारी एवं यहां के भक्तों ने प्रहाफ संखा में पुलिस पोर्स और मजिस्टेट का उसमें डेपूडेशन करें ताकि किसी भी प्रकार की अनहोनी या ऐसी नेगटिव भटना ना हो सके और हमलों का पूरा प्रहतन रहेगा कि जो भी हमारे सरदालू है उनको किसी प्रकार की ऐसी दिक्कत ना हो या जो भी कारे हो तो सभी 104 रूप से हो सके हमलों के हाँ कामरिया के सेवा के लिए और उसमें कई वह समाजिक तद्वी लेहरिया कर बाइट वगेरे भी चलता रहता है उसके लिए सर उस पर फोकस किया जाए यह काफी शरदालू के परिशानी होती है इस समझ में कुछ स्यारी की गया है इस चीच को तो इसका हम लोग भी अपनारे सब्सक्राइब करें ताकि इस प्रकार की जो समाजिक तत्व अबर कुछ बदमासी करने का सोचें तो उनके मंसुमक भी हम लोग विफल कर सकें और एक दों सांती पूंध भंग से सबी हमारी माताओं महनों के साथ में या हमारे पूरिज भाईयों के साथ में वेवार हो और किसी पकार की दिक्कत किसी के साथ महाँ है यह प्राचिन काल मंदीर है यह सिद्ध पीठ मंदीर है इनका नाम मतेश्वर अबरन सब्द में इनका सुद्ध नाम मृतेश्वरनात महादेव है जो पूरे ब्रमान के अंदर एक हिसी बिलिंग है जिनके चारो और गंगा बर र ईसमें सालो बर जल ग underest來到 यहां इस आपको पर हो अनक्रीन करें लिंग है उसका अस्ठापना और अ कोई किसी ने नहीं किया है इसका पोई इत्थि橋 नहीं जो जिसका बरतमान अभी चोकट पला यहां बरतमान है और उसके बाद जो है जब यह बिहार सरकार का आया तो यहां मंदिर बना खुलासा के लिए सहरसा से इंद्रदेव की यह रिपोर्ट